Hyundai का आईपीओ 17 अक्टूबर को बंद हो गया। इन्वेस्टर्स काफी समय से इस आईपीओ का इंतजार कर रहे थे, लेकिन इसे उम्मीद से कम रिस्पांस मिला। Hyundai के ब्रांड की पहचान इंडिया में घर घर में है। ये कार बनाने वाली इंडिया की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी है। ये आईपीओ करीब 28,000 करोड़ रुपए का था। ये इंडिया का सबसे बड़ा आईपीओ भी था। इससे पहले सबसे बड़ा आईपीओ LIC ने पेश किया था, जो करीब 21,000 करोड़ रुपए का था। Hyundai के शेयरों के 22 अक्टूबर को स्टॉक मार्केट में लिस्ट होने की उम्मीद है। अगर आपने पैसा नहीं लगाया है तो लिस्टिंग के बाद इस स्टॉक में निवेश कर सकते हैं। इससे पहले आपके लिए ये जानना जरूरी है कि Hyundai के शेयरों की चाल आगे कैसी रह सकती है। इंडियन इकोनॉमी की ग्रोथ आने वाले सालों में 6 से 8 फीसदी रहने की उम्मीद है। इस ग्रोथ में ऑटो इंडस्ट्री की बड़ी भूमिका होगी। खासकर Hyundai जैसी बड़ी कार कंपनियों को इस ग्रोथ का फायदा मिलेगा। इंडियन मार्केट में Hyundai की स्थिति काफी मजबूत है। घरेलू बाजार में सेल्स के लिहाज से ये दूसरे पायदान पर है, जबकि एक्सपोर्ट के मामले में ये पहले नंबर पर है। इसे अपनी कोरियाई पेरेंट कंपनी का भी सपोर्ट हासिल है, जिससे इसे नई टेक्नोलॉजी और इनोवेशन का लाभ मिलता है। पहली तिमाही में हुंडई मोटर Hyundai का रेवेन्यू 17,344 करोड़ रुपए रहा। प्रॉफिट साल दर साल आधार पर 12 फीसदी बढ़कर 1,490 करोड़ रुपए रहा। पेट्रोल डीजल सेगमेंट में Hyundai की गाड़ियों ने ग्राहकों के बीच अच्छी पैठ बनाई है। कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट पर भी फोकस कर रही है। कंपनी की इंडिया में बनी पहली इलेक्ट्रिक गाड़ी 2025 में लॉन्च होने वाली है। जिस तरह से इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में ग्राहकों की दिलचस्पी बढ़ रही है, उससे उम्मीद है कि Hyundai को इलेक्ट्रिक सेगमेंट में भी ग्राहकों का अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। कई ऐसे ग्राहक हैं जो सिर्फ Hyundai की गाड़ियां खरीदना चाहते हैं। इस आईपीओ की एक खास बात यह थी कि इसमें कंपनी नए स्टॉक जारी नहीं कर रही है। ये सिर्फ ऑफर फॉर सेल था। हुंडई मोटर इंडिया की पेरेंट कंपनी Hyundai कोरिया इस ओएफएस के जरिए अपनी इंडिया सब्सिडरी में हिस्सेदारी घटा रही है। हालांकि उसने इंडिया के निवेशकों को आश्वस्त किया है कि इस आईपीओ से मिलने वाले पैसे का इस्तेमाल वे इनोवेशन और आर एंड डी के लिए करेगी, लेकिन ये तय है कि आईपीओ के पैसे का इस्तेमाल इंडिया में हुंडई मोटर के लिए नहीं होगा। दूसरा, इस ग्रुप की kia जैसी कंपनियां भी इंडियन मार्केट को लेकर काफी उत्साहित है। इससे हितों का टकराव दिखता है। अगर Hyundai की वैल्यूएशन की बात करें तो प्राइस बैंड के ऊपरी लेवल पर एफ वाई ट्वेंटी फोर की अर्निंग्स के मुकाबले शेयरों की कीमत 26 गुना दिखती है। ये इंडियन मार्केट में प्रतिद्वंदी कंपनियों की वैल्यूएशन के जितना है। इसका मतलब है कि Hyundai ने अपने शेयर के लिए कीमत वसूली है। इससे आगे शेयरों में ज्यादा तेजी की उम्मीद नहीं दिखती है। जहां तक आईपीओ के सब्सक्रिप्शन की बात है तो आईपीओ का रिटेल और नॉन इंस्टीट्यूशनल हिस्सा पूरी तरह सब्सक्राइब नहीं हुआ। अगर Hyundai के शेयरों की लिस्टिंग गेन्स की बात करें तो ये काफी हद तक मार्केट सेंटीमेंट पर निर्भर करेगा। अभी मार्केट में जिस तरह के हालात हैं और पिछले कुछ दिनों में ऑटो स्टॉक्स का जैसा प्रदर्शन रहा, उसे देखते हुए ऐसा लगता है कि Hyundai के शेयरों की लिस्टिंग ज्यादा प्रीमियर पर नहीं होगी। इससे उन निवेशकों को निराशा हो सकती है जिन्होंने लिस्टिंग गेन्स के लिए इस स्टॉक में निवेश किया है। जहां तक मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म की बात है तो ऑटो कंपनियों के लिए आगे का रास्ता बहुत साफ नहीं लगता है। उन्हें आगे कई तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है।